चलिए, welcome to the Fluent Physics Tuition Centre. और आप लोगों का आज सेंटअप एग्ज़ाम है, तो सबसे पहले बता दें कि जो पढ़ा है क्वेश्चन वही सब रहेगा। बढ़िया से खाली एग्ज़ाम दे दीजिएगा। ये ट्वेल्व का ट्वेल्व का HINDI MEDIUM बैच है, ट्वेल्व का HINDI MEDIUM बैच है, सभी बैच के लिए उपयोगी है। ए बाबू, सभी बैच के लिए उपयोगी है। कुछ बैच में चार पाँच दिन के बाद पढ़ाएंगे और कुछ बैच में आज पढ़ा रहे हैं। फायदा तो सबको होना है। हम बता रहे थे सिंपल माइक्रोस्कोप, ठीक है, सिंपल माइक्रोस्कोप, इसमें बताए थे आपको मैग्नीफाइंग पावर, मैग्नीफाइंग पावर बताए थे बीटा बाय अल्फा। सुनिए, जो बच्चे की लेट से ज्वाइन किए हैं या बाद में ज्वाइन किए हैं, बता दें बीटा बाय अल्फा का बताए थे कि प्रतिबिंब द्वारा नेत्र पर बना कोण बीटा एवं ऑब्जेक्ट द्वारा नेत्र पर बना कोण अल्फा के अनुपात को मैग्नीफाइंग पावर कहते हैं। क्लियर है ना? इसको एक क्वेश्चन माने थे बेटा फर्स्ट, ठीक है। अब इसका कंस्ट्रक्शन और वर्किंग, इसका बनावट और कार्यविधि सुनेगा ध्यान से। इसका बनावट हम शुरू कर रहे हैं, देखो ध्यान से। सबसे ओए, सबसे पहले क्या बेटा, एक लेंस लीजिए। कौन सा लेंस नो? उत्तल लेंस, ठीक है। इसके बाद इसका प्रिंसिपल एक्सिस लीजिए, प्रिंसिपल एक्सिस ले लिए, कोई दिक्कत। ये हो गया बेटा, ये प्रकाशिक केंद्र हो जाएगा। इसको प्रकाशिक केंद्र को यहाँ पर लिख दीजिए, छोड़ दीजिए, लिखिए गड़बड़ा जाइएगा क्योंकि ए बी सी मानना पड़ेगा, बाद में देंगे, देखेंगे। ए मिस्टर अजीत कुमार, विलेज किशनपुर, बापुर नाम है? हाँ, अच्छा चलिए, आपका पापा का नाम नहीं लेते हैं।
वो तो आप लोग डिसाइड कर लीजिएगा बाहर निकल के। चलिए यहाँ देखो ध्यान से, यहाँ देखो, ये बात नहीं, देखिए हम कल आपको बताए थे कि ये प्रकाशिक केंद्र है, ओ मान लीजिए, ये फोकस है, एफ मान लीजिए, इसके बीच में एक ऑब्जेक्ट रखते हैं, कल बताए थे ना, इसके बीच में एक ऑब्जेक्ट रखा जाता है। मान लीजिए यह ऑब्जेक्ट है ए और बी। ए समझ में नहीं आ रहा है, अभी क्वेश्चन पूछेंगे तुरंत दिमाग सही हो जाएगा। प्रकाशिक केंद्र और फोकस के बीच में एक ऑब्जेक्ट रखे ए बी, अब इसका प्रतिबिंब बनेगा। यहाँ ध्यान दीजिएगा, ये प्रकाश की किरण, ये प्रकाश की किरण, एक प्रकाश की किरण प्रकाशिक केंद्र होते हुए सीधा गुजर जाती है। ये प्रकाश के आफ्टर रिफ्रैक्शन इस प्रकार से पास करेगी। अब अगर इस रेखा को पीछे की ओर बढ़ाइएगा, इस रेखा को पीछे की ओर बढ़ाइएगा, इसको पीछे की ओर बढ़ाइएगा, ये दोनों रेखा को जब पीछे की ओर बढ़ाते हैं, ये दोनों रेखा को जब पीछे की ओर बढ़ाते हैं, जहां पर एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती है वहीं पर इसका क्या बनता है, प्रतिबिंब बनता है। ये यहाँ पर इसका क्या बना, प्रतिबिंब बना। इस प्रतिबिंब को मान लीजिए ए डैश और बी डैश, ठीक है। इस रेखा को एक बार और पीछे की ओर बढ़ा दीजिए, इसको पीछे की ओर बढ़ा दीजिए। अब ये जो एंगल फॉर्म हो रहा है, यहां से एंगल फॉर्म हुआ, ठीक है, ये हो जाएगा अल्फा। ये एंगल क्या हो जाएगा, अल्फा। और ये जो प्रतिबिंब के द्वारा कोण बन रहा है, ये एंगल, ये एंगल क्या हो जाएगा, बीटा। कोई दिक्कत किसी को? अब अगर आप ध्यान से देखिएगा, इसमें दो गो समकोण त्रिभुज, इसको भी नेमिंग कर दिए, यहाँ पर डी कर देते हैं।
दो गो समकोण त्रिभुज, एक ओ ए डैश डी, ठीक है, एगो ओ ए डैश बी डैश, ठीक है ना, दो गो समकोण त्रिभुज। तो सबसे पहले क्या करते हैं, इन ट्रायंगल त्रिभुज त्रिभुज ओ ए डैश डी में अगर हम टेन अल्फा अप्लाई करेंगे, टेन अल्फा बराबर क्या होगा, कोण के सामने वाला क्या होता है, आ? लंब, और नब्बे के सामने वाला बचा क्या। तो हमको टेन अल्फा अगर हम लिखेंगे तो टेन अल्फा क्या होगा, लंब बटे आधार, लंब इसमें कौन है, ए डैश डी, अब बटे आ ओ ए डैश। कोई दिक्कत किसी को? आप ध्यान से देखिए, A dash D A B, A dash D B A, एक आयत है क्या? आयत में क्या पढ़े परिभाषा, आमने सामने की भुजा बराबर होती है ना, तो हम कह सकते हैं कि ए डैश डी जो है किसके बराबर हो जाएगा, आ ए बी के, सही है ना। तो हम लोग लिख सकते हैं टेन अल्फा बराबर ए बी बटे क्या, ओ ए डैश। काहे यहाँ लिखना होगा ए डैश डी किसके बराबर है, ए बी के बराबर है। क्यों? क्योंकि एक समान आयत है वो, और आयत के परिभाषा होती है आमने सामने की भुजा क्या होती है, बराबर होती है। अब एक मिनट देखिएगा, वेन, इसको क्वेश्चन सेकेंड मान लीजिए दो। अब कहता है वेन, नहीं नहीं कहाँ बेटा, फर्स्ट ही माने अभी। When angle alpha is small, जब एंगल अल्फा स्मॉल हो, ठीक है, स्मॉल हो, देन टेन अल्फा को हम लोग क्या लिख सकते हैं, बोलिए जल्दी से, अल्फा लिख सकते हैं ना। इसलिए from equation second, equation second, equation second में अल्फा बराबर क्या हो जाएगा, A B by O A dash. Equation कितना आ गया ये थर्ड। कोई दिक्कत किसी को? अब फिर से देखिए दूसरा त्रिभुज, देखो फिगर फिर हट जाएगा। त्रिभुज कौन, O A dash B dash में क्या अप्लाई करेंगे, टेन बीटा। तो टेन बीटा बराबर क्या होगा, लंब बटे आधार ना, इसमें लंब कौन होगा? ए डैश बी डैश, आधार कौन हो जाएगा? ओ ए डैश, सही है ना। चलिए क्या लिखेंगे बोलिए, कौन त्रिभुज में याद हुआ? In triangle O A dash B dash, क्या लिखेंगे बेटा? टेन बीटा बराबर, जल्दी बताओ, ए डैश बी डैश बटे क्या रे? ओ ए डैश। और टेन बीटा को हम लोग क्या लिख सकते हैं? Beta, A dash B dash बटे क्या? ओ ए डैश। इक्वेशन कितना हो गया? फोर। काहे ब्रैकेट में लिखना होगा ना, एंगल बीटा क्या है? इज स्मॉल, अगर स्मॉल है तो टेन बीटा को हम लोग क्या लिख सकते हैं रे? लगभग बीटा। कोई दिक्कत किसी को? आप देखिएगा तीन और चार का मान आपके कॉपी में क्वेश्चन फर्स्ट है, देखिए इक्वेशन फर्स्ट है ना, एम पी बराबर बीटा बाय अल्फा, तो तीन और चार का मान रख दें फर्स्ट में, बीटा की जगह यह मान रख देंगे और अल्फा की जगह यह मान रख देंगे, रख बस बस रख दें। चलिए क्या लिखेंगे बोलिए तो, यूजिंग इक्वेशन किसको, थर्ड एंड फोर को, किसमें रे? In equation first we get, मान रख दीजिए, क्या हो जाएगा बेटा? एम पी बराबर बीटा बाय अल्फा, बीटा क्या है रे? ए डैश बी डैश बटे रे ओ ए डैश, सही है ना, बटे ए बी बाय क्या रे? ओ ए डैश, सही है, सही है ना। ये गुना में के भाग में है, गुना में क्या हो जाएगा? चेंज हो जाएगा ना, पलट जाएगा ना। तो एम पी बराबर क्या होगा बता सकते हैं? ए डैश बी डैश बटे ओ ए डैश और गुना ओ ए डैश बटे क्या रे? ए बी, कैंसिल हो गया। तो एम पी बराबर क्या हो गया पता कर सकते हैं क्या? ये ए डैश बी डैश बटे ए बी। कोई दिक्कत किसी को? अब याद कीजिए, थोड़ा सा दिमाग पर प्रेशर डालिए। यहाँ पर ए डैश बी डैश क्या है? प्रतिबिंब की ऊंचाई के वस्तु की ऊंचाई। आ ए बी क्या है? वस्तु की ऊंचाई है ना। यहाँ ध्यान से एक बार फिर देख, देख लीजिए फिगर, देखिए फिगर, ए बी क्या है? वस्तु है कि प्रतिबिंब है? ए डैश बी डैश क्या है? यानी कि देखिए एक प्रकार का यह हमारे दिमाग में भी सेट हो गया कि फॉर्मूला जो हम लोग पढ़ते हैं क्या, प्रतिबिंब की ऊंचाई।
प्रतिबिंब की ऊंचाई अब बटे क्या, वस्तु की ऊंचाई। कोई दिक्कत किसी को? क्लियर है यहां तक? देखिए क्लास को अगर डिस्टर्ब कीजिएगा, कुछ बच्चे हफियार हैं, हाफी कर रहे हैं, तो बेटा याद रखना ये अभी मजा आएगा, बहुत मजा आएगा, लेकिन इसका नुकसान एग्जाम हॉल में जब प्रवेश कीजिएगा, रिकॉर्डेड वीडियो रहेगा, ये हम जो बोल रहे हैं ये रिकॉर्डिंग भी रहेगा, आपके पास भी वीडियो रहेगा, उस दिन एग्जाम हॉल में जाके देखिएगा, नहीं आपको पछतावा हुआ तब तो हमको बोलिएगा। और जितना बच्चा क्लास में ध्यान से सुनता है उसको फिर रटना नहीं पड़ता है, इसी बार बार दिमाग में सेट कर लीजिएगा। तो इसलिए क्लास को थोड़ा सा ध्यान से देखिए। इक्वेशन हो जाए कितना ये फाइव। चलिए जल्दी फटाफट फिगर बनाइए, तो जल्दी से फिगर क्विक फास्ट बनाइए, जल्दी से फिगर बनाइए, जल्दी से जल्दी फिगर बना लीजिए। देखिए ये जो है <coughs> आज समझिएगा, फिर कल जो बताएंगे कंपाउंड माइक्रोस्कोप पाँच नंबर का हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एकदम हंड्रेड परसेंट। चार गो बेटा इसमें ऑप्टिक्स में याद करना है, चार गो में एगो निश्चित आएगा, एगो कंपाउंड माइक्रोस्कोप, एगो टेलीस्कोप, दो गो और बचा है, बस वेब ऑप्टिक्स शुरू हो जाएगा। वेब ऑप्टिक्स भी दस दिन के अंदर समाप्त हो जाएगा। और आज तो हमको लगता है कम ही बच्चे आ पाएंगे, लेकिन फिर भी जो भी आएंगे दस बजे आज से श्री गणेश कर देंगे।
क्रैश कोर्स आज रिवीजन दस शाम का छः बजे। एग्जाम के बाद तो करवे करेंगे ना, तो अब आज जब सबको बोल दिए हैं तो अब बोल दिए हैं तो जैसे मतलब कुछ बच्चे हमारी टेन बी में उसका एग्जाम नहीं है, कुछ बच्चे का किसका मराठी में टेन बी में आज से है, ऐसे कहीं पे सेंटर उंटर पड़ता है ना, उसमें उसमें पार्ट वन पार्ट टू का सेंटर पड़ते ही रहता है एग्जाम का है। हाँ आज दोनों शुरू कर देंगे, हल्के फुल्का बताएंगे, इंट्रोडक्शन करेंगे। लाइव नहीं देंगे बेटा, वीडियो रिकॉर्डेड करके भेजते हैं, लाइव नहीं हो पाता। ऐसे भी क्लास में आपको पढ़ा रहे हैं ना, आप देखते होंगे जो भी वीडियो रिकॉर्ड भेजते हैं सब करंट वाला भेजते हैं, पुरनका बासी वाला वीडियो सब नहीं हो मेरे पास, क्योंकि हम कैमरा इधर तो लगे हुए किए थे, बासी कहाँ से आएगा मेरे पास वीडियो? इधर लगाएंगे, एक महीना डेढ़ महीना होता होगा, कितना होता होगा। फिगर बना लिया? फिगर बेटा एकदम साफ सुथरा बनाना है, नीट एंड क्लीन। जितना साफ सुथरा फिगर बनाइएगा उतना ही फायदा होगा। हम्म आओ तक कहाँ ये लहराए दिल के, वो नहीं हुआ, गलत हो गया। इसको है ना यहीं से इसको ऐसे करके मिलाना होगा, यहाँ से सीधा ऐसे मिलाना होगा, फिर यहाँ से इतना कर्व नहीं होगा, ये सीधा ना होना चाहिए इमेजनरी नहीं होगा वो। यहीं से सीधा खींचो, ऊपर से सीधा खींचो, हाँ ये यहाँ से ही सीधा खींचो, यहाँ तक डॉट खींचना है, सीधा खींच देना, यहीं से सीधा है ना, स्केल रखिए करना चाहिए ना, है ना, यहीं से सीधा, तो, तो इसको इसको लाइन यहाँ खींचो, इसको यहाँ खींचो, समझ में आया? चलिए लिखिएगा चित्र के अनुसार, हाँ कभी कभी भाषा लिखा देते हैं, चित्र के अनुसार नहीं काहे कोई आवश्यकता नहीं है। चित्र के अनुसार कन्वेक्स लेंस को कन्वेक्स लेंस को संयोजित किया जाता है। चित्र के अनुसार कन्वेक्स लेंस को संयोजित किया जाता है।
ए बी एक ऑब्जेक्ट है, ए बी एक ऑब्जेक्ट है जिसका प्रतिबिंब ए डैश बी डैश बनता है। जब भी बनाइए पेंसिल से बनाइए, ठीक है ना। हाँ, कल एग्जाम में पेन से बनाइएगा फिगर, पेंसिल से नहीं। एग्जाम में बायोलॉजी नहीं है, PHYSICS है। आप अगर बढ़िया से नीट एंड क्लीन फिगर बना सकते हो तो पेन से भी फिगर बना सकते हैं, कोई जरूरी नहीं पेंसिल से बनाना है, कोई जरूरी नहीं है, पेन से भी बना सकते हैं। लिखा ए बी एक ऑब्जेक्ट है जिसका प्रतिबिंब ए डैश बी डैश बनता है, ए डैश बी डैश बनता है। एक मिनट देखो ध्यान से, एक मिनट यहाँ पे देखिएगा, एक मिनट देख लो, ये ए ओ ए क्या हो गया, वस्तु की दूरी यू हो गई, ठीक है ना। ये एक, ये क्या हो जाएगा, प्रतिबिंब की दूरी। यहाँ प्रतिबिंब की दूरी भी के जगह पे डी लिखा जाता है। अब आपके मन में सवाल होगा सर जी डी क्यों लिखेंगे? अगर प्रतिबिंब की दूरी भी लिखा तो भी का मतलब हो जाएगा कुछ भी हो सकता है, दो सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर, बीस, पच्चीस, पचास, कुछ भी हो सकता है। लेकिन हम लोग जानते हैं किसी प्रतिबिंब को देखने के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कम से कम पच्चीस सेंटीमीटर होता है। जानते हैं कि नहीं जानते हैं? हम बताए भी हैं आपको, फिर बोल रहे हैं कि किसी भी व्यक्ति को स्पष्ट देखने के लिए कोई भी ऑब्जेक्ट को अगर देखना चाहते हैं तो आपके नज़र की जो स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी है पच्चीस सेंटीमीटर है। अगर आपने भी के जगह पर डी लिखा, ये भी प्रतिबिंब की दूरी है, लेकिन जब भी प्रतिबिंब बन रहा है ये कम से कम पच्चीस, पच्चीस से ज्यादा कम नहीं। और अगर तुम भी लिख दोगे तो पच्चीस से कम भी हो सकता है, ज्यादा भी हो सकता है। लेकिन अगर आपने डी लिखा तो डी का मतलब क्या हो गया, कम से कम पच्चीस, उससे कम। समझ में आया डी क्यों लिखा गया? डी भी प्रतिबिंब की दूरी है, लेकिन कम से कम कितना पे बनेगा ये, और ज्यादा से ज्यादा जितना पे बन जाए। ठीक है, क्लियर। यहाँ पे प्रतिबिंब की दूरी हम लोग किसका प्रयोग करेंगे, दोनों एक ही तरफ है तो माइनस में होगा प्लस में होगा, दोनों बाएं तरफ है जी, यू भी माइनस और क्लियर। चलिए अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, एक मिनट देखो, अब यहाँ पे, यहाँ देखो प्रतिबिंब की ऊंचाई, अब वस्तु की ऊंचाई, तो प्रतिबिंब की ऊंचाई आपको बताए होंगे एक फॉर्म इसका, एगो बताएंगे भी बाई यू भी बताए होंगे, और करके नहीं बताए हैं, हाँ वही यहाँ पे लिखेंगे। और एमपी बराबर भी के जगह पर क्या लिखेंगे, डी बाय यू। इक्वेशन कितना हो जाएगा ये पांच। काहे यहाँ पर प्रतिबिंब की दूरी भी के जगह पर क्या लिखना होगा, डी। कोई दिक्कत किसी को? अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, now lens formula, a lens formula, lens formula आप लोग जानते होंगे, क्या होता है, वन बाय एफ बराबर one by V minus one by U. तो हियर यहाँ पर भी के जगह पर क्या लिखिएगा, माइनस डी, और यू के जगह पर क्या लिखिएगा, माइनस यू. इसलिए क्या हो जाएगा, वन बाय एफ बराबर one by V minus one by D minus one by minus U. सही है? सुनो ध्यान से एक बार समझो, लेंस फार्मूला होता है वन बाय एफ बराबर one by V minus one by U. लेकिन आपको क्या पता है यहाँ पर प्रतिबिंब की दूरी भी की जगह पर क्या लिखेंगे, डी। अब माइनस क्यों लिखे, क्योंकि लेंस के बाईं ओर प्रतिबिंब बन रहा है, सही है। अब फिर उसके बाद यू की जगह पर माइनस यू. अब इस फार्मूला में v के जगह पर माइनस डी और यू की जगह पर माइनस यू लिख दिए, ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस। तो वन बाय एफ इसको इधर लेके आ जाओ, क्या हो जाएगा, वन बाय डी बराबर क्या हो गया, वन बाय यू. कोई दिक्कत किसी को? अब एक मिनट यहाँ ध्यान से देखिएगा, दोनों तरफ डी से भाग दे दीजिए, दोनों तरफ डी से भाग दे दीजिए, तो क्या हो जाएगा बोलिए, D by F plus D by D बराबर क्या, डी बाई यू. समझ में आया? मतलब गुना कर दिए डी से, ये डी और डी कैंसिल हो गया, क्या हो जाएगा, D by F plus one बराबर क्या, डी बाई यू. इक्वेशन कितना हो जाएगा ये सिक्स। अब इक्वेशन पांच और छह को ध्यान से देखिए, इक्वेशन पांच देखिए, एम पी बराबर क्या है, डी बाई यू है ना। और यहाँ पर डी बाई यू किसके बराबर है, डी बाई प्लस वन है ना, तो डी बाई यू के जगह पर कितना लिख सकते हैं, आ? क्या लिखेंगे, यूजिंग इक्वेशन किसको, इक्वेशन सिक्स किसमें रे, in equation five we get क्या हो जाएगा, एमपी मैग्नीफाइंग पावर बराबर D by F, D by F plus one, या इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, मैग्नीफाइंग पावर बराबर one plus D by F. याद रखिएगा बेटा, अगर ये ये लॉन्ग में कभी नहीं आएगा, लेकिन ऑब्जेक्टिव में भी आ सकता है। हालांकि क्वेश्चन पैटर्न इतना इजी करते जा रहा है, हो सकता है इसको लॉन्ग में पूछ दे। ये लॉन्ग में अगर पूछ देगा तो आपके लिए तो बल्ले बल्ले हो जाएगा, बहुत ईजी है ये। लेकिन ये चांस इसके पूछने की संभावना जो है zero point zero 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 one percent है।
बात समझ कि नहीं? इसके बाद जो कल पढ़ाएंगे कंपाउंड माइक्रोस्कोप, टेलीस्कोप, उसके पूछने की संभावना सौ परसेंट है, सौ परसेंट। उसको दस गुना भी कर दिए एक सौ का तो हजार परसेंट भी चलेगा। तो मैग्नीफाइंग पावर, अब इसमें कहता है यदि प्रतिबिंब अनंत पर बन रहा हो, कहाँ बन रहा हो? अनंत पर। यहाँ पे एक दो लाइन भाषा लिखाएंगे, क्या लिखाएंगे आप लोग लिख लीजिएगा। यदि प्रतिबिंब अनंत पर बन रहा हो तो ऐसे स्थिति में सिंपल माइक्रोस्कोप का मैग्नीफाइंग पावर जो बराबर होगा वो क्या हो जाएगा? डी बाय एफ। ये कंडीशन कब होगा? जब प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? अनंत पर। बस में आया? तो आप लोग अभी उतारेंगे या घर पे उतारेंगे? घर पे। कितने लोग हैं जो ग्रुप में जुड़े हुए नहीं हैं? अच्छा एक दो आप लोग नहीं, इतने लोग नहीं जुड़े हुए हैं। यूट्यूब होगा मोबाइल में ना? यूट्यूब देखते हो ना? सब्सक्राइब किया हो चैनल को? घंटा दबाए हो क्या? बेल, बेल अरे वही बेल <laughs> बेल आइकन रे, आए बेल आइकन प्रेस किया है ना, तब आ जाएगा। तो सुनिए, मैग्नीफाइंग पावर का फॉर्मूला याद हुआ? क्या हुआ? एमपी बराबर वन प्लस डी बाय, यहाँ डी क्या है बेटा? डी क्या है? प्रतिबिंब की दूरी, प्रतिबिंब की दूरी। एफ क्या है? अब आपके मन में भी सवाल है कि प्रतिबिंब की दूरी को डी ही क्यों लिखा गया, कोई बता सकते हैं? कितने लोगों को, कितने प्रतिशत छात्र छात्राओं को, कितने प्रतिशत भारतीय को यह पता है कि डी जो है क्लास में बेशरम बच्चा मोबाइल निकालता है? ठीक है, हाँ हाँ, मैंने नाम नहीं लिया लेकिन समझने वाला समझ गया बेशरम कौन है। अब यहां पर सवाल है कि किनको किनको पता है कि यहां पर डी को प्रतिबिंब की दूरी क्यों लिखा गया? जी बेटा बोलिए। देखिए कुछ लोग ही हाथ खड़ा कर रहे हैं, समझिए, ये समझिए इस बात को। एक बार फिर से हाथ खड़ा कीजिए तो डी को प्रतिबिंब की दूरी क्यों लिखा गया, कैसे हाथ खड़ा कर? और लड़कियां सब, अरे बाप, हे भारत माता, तो उसने कहना सताता। हाँ ए लड़का सब बोलिए, कोई लड़का कोई खड़ा बोलो, लड़की बोलिए। अच्छा हाँ बोलिए।
बिल्कुल सही कि स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम, बैठिए, बिल्कुल सही बोल रहे हैं, भतोड़िया का ब्रदर ऑफ शालू हिमांशु नरे। स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी जो है इसलिए लिखा जाता है डी, क्योंकि हम जानते हैं कि किसी भी ऑब्जेक्ट देखने के लिए कम से कम 25 सेंटीमीटर, अगर भी लिख देंगे तो भी में कंडीशन है, कुछ भी हो सकता है, कोई कंडीशन नहीं है। 10 सेंटीमीटर, 5 सेंटीमीटर, 25 सेंटीमीटर, कुछ भी हो सकता है। लेकिन अगर आपने डी लिखा तो कम से कम प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, 25 से कम। क्लियर हो गया। कल बेटा सबका पहले कॉपी चेक करवाएंगे तब क्लास में प्रवेश देंगे, ठीक है ना। ये सिंपल माइक्रोस्कोप सबके कॉपी में कल होना चाहिए, ठीक है न है बेटा। तो बोल दे तुम्हारा नाम बगड़ी, आ बगड़ी का छोड़ा इतना कंगाल रहा आ बेटा, हो खून लगा कर रंग लगा के वीडियो बनाए छा, आ मैसरी में रिचार्ज आ भी जा, पढ़े में पैसे न। अरे बेटा इंटरनेशनल बेशरम है। अब अब जितना बोल रहे हैं ऐसा नहीं कि रिकॉर्ड नहीं, सब रिकॉर्ड होता है। आप लोग जब वीडियो सुनते होंगे तो सब आवाज आता होगा बीच बीच में। हम बेटा जो भी करते हैं खुलेआम करते हैं, खुल्लम खुल्ला। हाँ चलिए ठीक है, कल सबका कॉपी चेक करेंगे, याद रखना, ठीक।